नमस्कार साथियों, आप लोग को स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय के बारे में। इसमें जो भी अपडेट है आज की सभी आप लोग इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। साथ ही इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला जो अपडेट जैसा कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर बिहार विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है। कहा गया है नौ सितंबर तक थीसिस जमा नहीं की तो रद्द हो जाएगा अभ्यर्थियों का रजिस्ट्रेशन। यहाँ पर बिहार विश्वविद्यालय के द्वारा कहा गया है कि जो बिहार विश्वविद्यालय से दो हज़ार नौ रेगुलेशन से पीएचडी कर रहे हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो दो हज़ार नौ में रेगुलेशन जारी किया गया था उसके अनुसार जो पीएचडी कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों के पास थीसिस जमा करने के लिए एक महीने का समय शेष रह गया है। यदि वे नौ नवंबर से पहले अपना थीसिस जमा करते हैं, वे अपना हस्ताक्षर नहीं करते हैं, तो उनका जो उनका जो रजिस्ट्रेशन है उसे कैंसिल कर दिया जाएगा। ये आप लोगों को यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पर आप लोगों को कहा गया है। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट हैं जो पहले एडमिशन लिए होंगे, वैसे कैंडिडेट का बताना चाहेंगे कि जो दो हज़ार दो हज़ार नौ के रेगुलेशन से पीएचडी कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों को कि आप लोग ज़रूर अपना थीसिस जमा कर देंगे। उसके बाद फिर बात कर लेते हैं यहाँ पर इंटीग्रेटेड बीएड में इकतीस तक लिया जाएगा ऑन स्पॉट नामांकन। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इंटीग्रेटेड बीएड में आप लोग को इकतीस जुलाई तक एडमिशन लिया जाएगा। जैसा कि यहाँ पर दिया भी गया है कि जो भी कैंडिडेट इंटीग्रेटेड बीएड दो हज़ार तेईस में नामांकन के लिए बुधवार से लेकर इकतीस जुलाई तक समय दिया गया है। C T I I N T B Ed की ओर से जारी पहली सूची के आधार पर महाविद्यालय में उपलब्ध में इतनी चार सौ सीटों में से दो सौ सतासी सीटों पर अभ्यर्थियों ने अपना नामांकन करा लिया था। उसके बाद फिर आप लोगों का ऑन स्पॉट नामांकन चल रहा है, जिसमें आप लोग एक सौ तेरह सीटों की संख्या है और इसी पर आप लोगों का नामांकन होने वाला है। तो इकतीस जुलाई तक आप लोगों का डेट है, जो भी कैंडिडेट करवाना चाहते हैं एडमिशन करवा सकते हैं। उसके बाद फिर अगले अपडेट की बात करें तो अगला जो अपडेट है, जैसा क्या है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अगला अपडेट दिया गया है एमएड प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड दो अगस्त को जारी कर दिया जाएगा। तो बिहार विश्वविद्यालय के द्वारा यहाँ पर कहा गया है कि एमएड के लिए जो भी एडमिशन के लिए फॉर्म फिलअप किए थे वैसे कैंडिडेट का जो एडमिट कार्ड है प्रवेश परीक्षा का वो दो अगस्त को जारी कर दिया जाएगा। वहीं बात कर लेते हैं इसकी एग्जामिनेशन कब होगी, तो इसका जो एग्जामिनेशन होगा एमएड यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं एमएड प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड तेईस जुलाई को जारी होना था, लेकिन अब दो अगस्त को जारी किया गया है। और उसके बाद फिर आप लोगों को जो इसका एग्जामिनेशन है परीक्षा के पंद्रह दिनों में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। वहीं एग्जामिनेशन की बात करें तो एग्जामिनेशन जो है एडमिट कार्ड जारी होने के बाद आप लोगों को अपडेट दिया जाएगा कि आप लोगों का एग्जामिनेशन कब है, ठीक है। और इसके एग्जामिनेशन होने के उपरांत आप लोग को पंद्रह दिनों के अंदर भी रिजल्ट भी आ जाएगा। उसके बाद फिर अगले अपडेट की बात करें तो अगला जो अपडेट है जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, अगला अपडेट है स्नातक से रिलेटेड, स्नातक सत्र दो हज़ार तेईस सत्ताईस। यहाँ पर जो भी कैंडिडेट सेशन दो हज़ार तेईस सत्ताईस में एडमिशन लिए हैं या फिर जो नहीं ले पाए हैं उनके लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। कहा गया ऑन स्पॉट नामांकन के संबंध में कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पर स्नातक सत्र दो हज़ार तेईस सत्ताईस में बिहार विश्वविद्यालय में नामांकन करवाना चाहते हैं स्पॉट नामांकन के लिए, तो यूएमएस पोर्टल पर दिनांक अट्ठाईस जुलाई तक आप लोग विस्तारित किया गया है। आप लोग जाकर वहाँ पर सीट के आधार पर नामांकन लेने की के लिए वहाँ पर अनुरोध वहाँ पर जाकर सबमिट कर सकते हैं। तो आप लोगों को फिर वहाँ पर नामांकन मिलेगा या नहीं मिलेगा, सबसे पहले आप लोग को ऑनलाइन करना होगा, उसके बाद आप लोग को अपना कॉलेज में जाकर डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। वहाँ पर आप लोग को देखा जाएगा, अगर सीट रहेगा खाली तो आप लोग को नामांकन दे दिया जाएगा, नहीं रहेगा तो नहीं नामांकन दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग का नामांकन होने वाला। तो जो भी अपडेट था हमने आप लोग को बता दिया बिहार विश्वविद्यालय से रिलेटेड। साथ ही इस तरह से रोज़ अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।